हेलो दोस्तों, आज हम Yamaha RX100 के carburetor के बारे में कुछ आपको डिटेल्स रिव्यू शेयर करना चाहते हैं कि ये से ओरिजिनल कैसे पहचाने। ये देखिए, ये जापान carburetor ओरिजिनल है जो कि 36 एल बी डिनोट हुआ है। साथ में आपको इधर में मिकोनी लिखा होगा देखने मिलेगा, यहाँ पर मिलता है। देखिए आप जूम कर रहे हैं, यहाँ देखिए, ये देखिए जापान का original carburetor है।
जापान का है।
ये जो आप देख रहे हैं, आपको अंदर से भी चेक करवाते हैं। ये देखिए उसका पिन है, चेक कीजिए आप। Camera फोकस कर रहा होगा कि नहीं ये तो पता नहीं। ये देखिए ये पिन है, इसका पिन बहुत साफ रहता है जो कि नोकीला जिसे हम लोग बोलते हैं। ये इसका स्प्रिंग है जो कि उसके अंदर में रहता है, जो प्रेशर के काम करता है। ये है उसका फ्लूइड जो बॉडी प्ले नहीं होना चाहिए, बॉडी में पूरा प्रेस करना चाहिए एक ही या कंप्रेसर में, इसी को फ्लूइड बोलते हैं। इसी के द्वारा से ऑयल मिक्सचर पे वो पंप होता है। फिर ये देखिए चोक को आप इजीली यहाँ से ओपन कर सकते हैं। ये जो चोक की यह है ये ओरिजिनल नहीं है, ये इंडियन मेड का हमने लगाया था क्योंकि ओरिजिनल टूट टूट गई थी हमारे से, तो रिस्टोर करते टाइम हमसे टूट गई, तो इसीलिए ये वो इंडियन मेड है।
निकार निकार का है।
और इसमें कुछ प्रॉब्लम इशू आई थी, इसीलिए हमने इसको भी नहीं चेंज किया था। हमने कुछ प्रॉब्लम की वजह से इसको हम हटा दिए थे, क्योंकि हमने जो प्रॉब्लम आई थी जब भी हमने गाड़ी स्टार्ट किया तो गाड़ी में जो रेस का प्रॉब्लम था वो क्लियर ही नहीं आ रहा था। रेस ले रहा था और स्टार्ट अपने आप बंद हो जा रहा था। इसी कारण से हमें ये जापान original carburetor का कुछ प्रॉब्लम के थ्रू उसे हटाना पड़ा। बाद बाकी वो अभी भी वर्किंग कंडीशन में ही है। ये देखिए हम लोग कैसे ओपन कर रहे हैं। ओपन करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। आपको सारा जेट हम चेक करवा दे रहे हैं, सारा जेट ओरिजिनल है, इसमें कोई इशू नहीं है। बस स्टार्टिंग का थोड़ा प्रॉब्लम इशू था, जो एक्सेलरेशन होती है वो कॉन्स्टेंस नहीं रह पा रहा है, बस यही उसमें इशू है। आपको रुकिए, अंदर से हम लोग चेक करवाते हैं, दिखाते हैं क्या है क्या नहीं। ये देखिए 115 का जेट है, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मेन जेट है।
मेन गेट
हमने जूम किया है, प्रॉपरली दिख रहा होगा आपको।
मिकोनी का है।
मिकोनी का ओरिजिनल है, जापान का मॉडल का है, पूरा ओरिजिनल है, मेन जेट नहीं है। 115 का जेट है। आपको फिर पायलट जेट आपको दिखाने जा रहे हैं, रुकिए। ये देखिए दोस्तों, इसी को पायलट जेट बोलते हैं, जो 20 नंबर आपको लिखा होगा। ये देखिए Camera फोकस कर रहा है, आप अच्छे से चेक कीजिए। ये देखिए दोस्तों, उसका हमने चौक को अलग कर दिया। ये चौक इंडियन मेड का है। गाइस, हम लोग का कुछ कारण की वजह से हम लोग की टूट गई थी, तो हम लोग को इंडियन मेड का लगाना पड़ा।
अगर वो ये ओरिजिनल चौक होता तो यहाँ पर पुल बोल के लिखे रहता है, पुल चौक बोल के, यहाँ एन का डिनोट नहीं किया जाता है। यही है ओरिजिनल का पहचानने का सिंबल। और ये जिसे आप स्क्रीन में देख रहे हैं इसको फ्लूइड पिन बोलते हैं, जो नीचे तरफ बहुत ही साफ रहता है, नोकीला जिसे हम लोग लोकल भाषा में बोलते हैं।
थर्टी फाइव में मोटा रहता है।
और 35 जो है RX100 Yamaha का, वो भी उसमें थोड़ा सा उसमें स्लाइटली मोटा देखने को मिलता है। ये देखिए दोस्तों, इसे 2.0 BM के नाम से भी जानते हैं, जो कि डिनोट हुए रहता है।
ओरिजिनल में
ओरिजिनल मिकुनी में वो आपको देखने मिल जाएगा आराम से। उसमें फ्लूइड पिन में भी आपको देखने मिलता है, कुछ डिनोट हुए रहता है।
four M two
four, four M two नहीं नहीं आपको देखने मिलेगा वी फोर एम टू, जो आपको बहुत ही बारीकी से देखना होगा। और जो है अंदर में रहता है सर, उसे एटोमाइजर कहते हैं, जो कि हम तो खोल नहीं पाएंगे क्योंकि मेरे पास इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल नहीं है दोस्तों, इसीलिए मैंने इंस्ट्रूमेंट मंगाने का ट्राई किया, फ़िलहाल अभी तो नहीं है। आपको एटोमाइजर का हम मॉडल नंबर बता देते हैं, आप इससे भी पहचान कर सकते हैं। 21867 जो उसका टोटल होल रहता है, 5 होल आपको मिलेगा टोटल, तीन, तीन प्लस दो रहेगा। आपको एक जो देखने मिलेगा उस थ्री, थ्री रहेगा, अपोजिट साइड में उसका 2 मिलेगा आपको देखने के लिए, टोटल रहेगा 5।
opposite side
आप आराम से चेक कर सकते हैं, मेरे पास तो इंस्ट्रूमेंट नहीं है, इसीलिए आपको खोल के आपको पक्का हम चेक करवाते हैं।
ऐसे
यही इसी का पहचान है जो original carburetor मिकुनी, जो जापान मॉडल सबसे पहले मॉडल में आता था। और एक चीज़ आप चेक कीजिए, जो इसका एयर स्क्रू है 35 का हल्का सा छोटा रहता है, ये हल्का सा बड़ा है स्प्रिंग।
स्प्रिंग तो फिलहाल नहीं है। स्प्रिंग अभी
और जो स्प्रिंग है वो भी इसमें फिट होती है, जो अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, नहीं तो आपको ये दोस्तों आपको फिर से पूरा हम चेक करवा दे रहे हैं क्या क्या हमने ओपन किया था। एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से हमने ओपन किया था, नहीं तो आपको पूरा चीज़ हम चेक ज़रूर करवा देते हैं, क्योंकि हमारे पास ऐसे कुछ इंस्ट्रूमेंट नहीं है जिसके कारण हम अंदर तक खोल सकते हैं। और जितना जानकारी था हमने दे दिया। और भी चीज़ है जो कि मॉडल आपको बता देते हैं, यही खासियत है।
फिर एक दिन
फिर और कभी हम इंडियन carburetor के बारे में आपको अच्छे से रिव्यू देंगे।
मेरा भी दोनों है, मेरा भी।
मेरे पास दोनों है फ़िलहाल, अभी RX100 पे इंडियन लगा हुआ है, कुछ इसमें इशू थी इसीलिए हमने इसे हटाया, इसे फिर से हम इंस्टॉल कर लेंगे अपने।
जापान में चलाने में।
और फिर कुछ दिन पहल, पहले ही हम एक बार ट्रायल लिए थे तो कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हुआ, हमने कुछ दिन बाद इसे ट्राई करने में ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि हमने और एक carburetor किसी से अरेंज करके किया है, इसीलिए हम जापान carburetor में जो ऐसे कुछ खास इशू नहीं है गाइस जिसी कारण आप इसे यूज नहीं कर सकते। बस बहुत पुराना हो गई है, इसीलिए जो जेट होती है ना ओरिजिनल जेट, उसमें कुछ कचरा हो गया, उसे बॉयल वाटर में देना होगा, जिसके कारण उसे वॉश करना होगा। वो हमसे तो नहीं होगा, हमने एक मिस्त्री से बात किया है, उन्होंने कहा ऐसे करने से शायद हो जाएगा, क्योंकि जब पापा चलाना छोड़ दिया था तो कम से कम पाँच से छः साल से ज़्यादा गाड़ी घर में ही पड़ा हुआ था। तो हमने लॉकडाउन समय ही इसे, जब लॉकडाउन खुला तभी हम इंस्टॉल करवाए थे, फिर से रजिस्ट्रेशन करवाया गया था। कुछ दौरान पापा को ये गाड़ी में माइलेज नहीं मिल रही थी, क्योंकि ओरिजिनल जापान के carburetor था। अभी फ़िलहाल हम इंडियन मेड लगाए हुए हैं तो उसमें माइलेज बहुत सही है, पर जो जापान में जो उसका पिकअप था, जो एक्सेलरेशन था, वो ज़्यादा सही था। उसमें मतलब थ्री फोर्थ गियर में भी आराम से वो हंड्रेड क्रॉस कर जाता था। अब नाइन्टी या नाइन्टी फाइव में ही गाड़ी रहती है, वो वाइब्रेट करती है, एक्सेलरेशन लेती है, पर वो जाती नहीं है। इसीलिए हम इसे फिर से इंस्टॉलेशन करने का सोचे हैं। पहले तो हमें इतनी जानकारी नहीं थी, पापा के भी इतनी जानकारी नहीं थी, फ़िलहाल हम अभी जानकारी थोड़ी।
ये देखिए सारा चीज़ हम खोल के ऐसे रखे हुए हैं, आप चेकआउट कर लीजिए। वीडियो को यहीं पर हम लोग ख़त्म करते हैं। ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करें। Thank you guys.